तो यार आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ भरवा हरी मिर्च के अचार की बहुत ही आसान सी रेसिपी। वैसे तो ये अचार मार्केट में इजीली मिल ही जाता है, पर उसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में ऑयल और साथ में प्रिजर्वेटिव्स लगे रहते हैं। पर जो आज अचार हम बनाने वाले हैं उसमें काफ़ी कम ऑयल का हम यूज़ करेंगे। तो अब हम रेसिपी स्टार्ट करेंगे, पर डेली आने वाली इंटरेस्टिंग रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। तो देखो, हमें लेनी है ये मोटी वाली हरी मिर्च। ये खाने में तीखी भी कम होती है। अब इनको अच्छी तरह से धोकर और एक सूखे कपड़े से पोंछकर मैंने इनको 10 मिनट की धूप लगा ली है, जिससे इनके बाहर किसी भी तरह का कोई मॉइस्चर ना रह जाए। और फिर मैंने इनका डंठल भी काट कर हटा दिया है, पर आप चाहो तो डंठल के साथ ही अचार बना सकते हो। अब हम एक नाइफ लेकर इस तरह से मिर्च को बीच में से लंबाई में कट करेंगे, जिससे इस तरह से ओपन हो जाए। तो हम फटाफट से सारी मिर्चें कट कर लेते हैं। और ध्यान रखना है, जो भी चीजें आप यहाँ पर यूज करें वो पूरी तरह से सूखी हो, चाहे वो प्लेट हो, बाउल हो, नाइफ हो या चम्मच। तो देखते ही देखते हमारी सारी मिर्चें कट हो चुकी हैं। अब चलते हैं इसका मसाला तैयार करने। गैस पर रखो कोई सूखा पैन या कढ़ाई। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच जितना अजवाइन, आधा चम्मच मेथी दाना, डेढ़ चम्मच काली सरसों, आप इसकी जगह पर राई का भी यूज कर सकते हो। फिर एक चम्मच पीली सरसों और चार चम्मच मोटी वाली सौंफ। अब बस अब सारे मसालों को लो टू मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक सूखा रोस्ट करना है। इनको बराबर चलाते भी रहना है जिससे ये जल ना जाएं। इन सारी चीजों को इस तरह भूनकर यूज करने से एक तो इनके अंदर थोड़ा सा भी मॉइस्चर नहीं बचता है और दूसरी बात ये कि इन्हें भूनने से इनकी खुशबू और फ्लेवर कई गुना बढ़ जाती है। तो देखो हमारे ये मसाले बढ़िया तरह से रोस्ट हो चुके हैं। इनको अब एक प्लेट में निकाल कर थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। फिर इसमें डालो बाकी के पिसे हुए मसाले जैसे हींग, हल्दी पाउडर और क्योंकि ये मिर्च तीखी तो है नहीं इसलिए मैं डाल रही हूँ यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। फिर डालो नमक और ये सारे मसाले ग्राइंडर में पीसकर दरदरा कर लो। और ये हमारा अचार मसाला हो गया है रेडी। देखो ये कुछ इस तरह का दानेदार बना है। अब इसमें डालो चार चम्मच जितना सरसों का तेल और सारे मसालों के साथ इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लो। वैसे घर के अचार की खास बात होती है कि ये पूरी साफ सफाई के साथ बनता है। अच्छा, मुझे कमेंट्स में बताना कि आपको घर का अचार अच्छा लगता है या मार्केट वाला, और आपको कौन कौन से अचार ज्यादा पसंद हैं। अब हमने यहाँ ऑयल को मसालों के साथ मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालो दो छोटी चम्मच जितना व्हाइट विनेगर यानी सफेद सिरका और इसको भी सारे मसाले में मिक्स कर लो। और हमारी मिर्चों में भरे जाने वाला मसाला हो गया है तैयार। अच्छा, अब जिन मिर्चों में आपको ज्यादा बीज नजर आ रहे हो तो उनके बीजों को इस तरह से नाइफ से काट कर बाहर निकाल लो और जो मसाला हमने बनाया है उसे मिर्च में भरकर पूरी तरह से मिर्च को फिल कर दो। ये मिर्च का अचार बनने में कुछ खास टाइम नहीं लेता है, पंद्रह मिनट से भी कम में ये अचार बन जाता है।
और पूरे एक साल तक ये खराब भी नहीं होता। तो आप भी इस तरह से ये अचार बनाकर जरूर ट्राई करना। तो देखो, अच्छी तरह से हमने सारी मिर्चों की स्टफिंग कर ली है। अब हमें चाहिए इस तरह का एक सूखा हुआ जार। मैं अब एक एक करके सारी मिर्चों को लंबाई में इस तरह से खड़ी कर देती हूँ। इससे जब भी हमें मिर्च निकालनी होगी तो वो आसानी से निकल जाएगी और इनका मसाला भी बाहर नहीं फैलेगा। तो सारी मिर्चों को मैंने इस जार में अच्छे से सेट कर लिया है। अब ऊपर से बस दो तीन चम्मच जितना सरसों का तेल डालो और जार को टाइटली बंद कर दो। और ये हमारा स्टफ करी हुई हरी मिर्च का अचार तैयार है। इसे आप चार पाँच दिन दोपहर की धूप में दो घंटे के लिए रख देना और फिर जब भी मन करे पूरी, पराठे या दाल चावल किसी भी खाने के साथ इसको एंजॉय करना। अब यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूल जाना। Thank you for watching, bye.